हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारी यूट्यूब चैनल Apaka Health Guru में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हार्ट डिसीज़ की ट्रीटमेंट के बारे में। दोस्तों, हार्ट की तकलीफ़ आजकल बहुत ही कॉमन हो गई है। जो हार्ट की तकलीफ़ आज से कुछ साल पहले बड़ी उम्र वाले लोगों को ही होती थी, वह हार्ट की तकलीफ़ आजकल छोटे उम्र वाले लोगों को भी बहुत ही कॉमन होने लगी है। और इनका सबसे बड़ा कारण है आज की हमारी लाइफस्टाइल। दोस्तों, आज हम लाइफस्टाइल ऐसी जी रहे कि जिनकी वजह से हमारे हार्ट के ऊपर बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेस पड़ रहा है और इनकी वजह से हमारी हार्ट की तकलीफ़ आजकल ज़्यादा होने लगी है। दोस्तों, हमारे शरीर में दो तरह के हार्ट होते हैं, एक होता है इमोशनल और एक होता है फिजिकल। फिजिकल जो कि हार्ट हमारे शरीर में प्रेजेंट होता है और दूसरा होता है इमोशनल हार्ट जो कि हमारे इमोशन पर निर्भर होता है। दोस्तों, फिजिकल हार्ट हमारे रूटीन एक्टिविटीज़, हम कैसा खाना खाते हैं, कैसी लाइफस्टाइल जी रहे हैं, उनके ऊपर बहुत ही ज़्यादा डिपेंड रहता है। अगर हम ज़्यादा वसा वाला यानी कि फैट वाला खाना खा रहे हैं, कम एक्सरसाइज कर रहे हैं, हमारी लाइफस्टाइल बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेसफुल है, तो इनकी वजह से हमारा फिजिकल हार्ट भी डैमेज होने लगता है। और दूसरा होता है इमोशनल हार्ट, जो कि हमारे इमोशन पे ज़्यादा निर्भर रहता है। अगर हम बहुत ही स्ट्रेस ले रहे हैं, हम हमेशा अनहैप्पी रहते हैं, तो इनकी डायरेक्ट असर हमारे हार्ट के ऊपर, इमोशनल हार्ट के ऊपर पड़ती है। और अगर कोई आदमी की एक्टिविटी बहुत ही कम हो रही है, सीडेंटरी लाइफस्टाइल जी रहा है, एक्सरसाइज बहुत ही कम होती है उनके जीवन में, वह ज़्यादा फैट वाला खाना खा रहा है, वह ज़्यादा स्ट्रेस ले रहा है अपने लाइफस्टाइल में, ज़्यादा स्ट्रेसफुल एक्टिविटीज़ कर रहा है और हमेशा ही अनहैप्पी रहता है, दुखी रहता है, तो उनकी डायरेक्ट असर उनके हार्ट पे गिरती है। उनका हार्ट धीरे धीरे वीक होने लगता है और अंत में heart attack आता है या तो cardiac arrest आ जाता है। तो दोस्तों, यह सभी कारणों की वजह से हमारा हार्ट आजकल बहुत ही वीक होने लगा है। बहुत ही छोटी उम्र के लोगों को भी heart attack आते हम सुनते हैं बार बार। तो दोस्तों, आज मैं आपको ऐसी ट्रीटमेंट दिखाने वाला हूँ कि जिनको अगर आप नियमित करते हो तो आपके हार्ट की हेल्थ बहुत ही अच्छी हो जाएगी। और दोस्तों, यहाँ पर जो मैं आपको ट्रीटमेंट बताने वाला हूँ वह अगर आपको heart attack आए हैं उस टाइम पे नहीं करना है। heart attack आए तो आपको तुरंत ही इमरजेंसी केयर लेनी है, आपको डॉक्टर के पास पहुंच जाना है। पर अगर आपको heart attack के सिम्टम दिखाई दे रहे हैं, आपको कोई भी काम किए भी नहीं बिना भी पसीना आ रहा है, या तो फिर आपको थोड़ा ही कामकाज के बाद थकान महसूस हो रही है, ब्रेथलेसनेस होती है, यानी कि आपको श्वास लेने में तकलीफ होती है, तो यह सब आपके हार्ट वीक होने के सिम्टम है। तो उसी समय अगर आपको यहाँ पर जो मैं आपको ट्रीटमेंट बता रहा हूँ वह शुरू कर दोगे तो काफ़ी हद तक आपको हार्ट की तकलीफ दूर हो जाएगी थोड़े दिनों की ट्रीटमेंट लेने के बाद। और अगर आपको इमरजेंसी केयर लेनी पड़ी है heart attack के heart attack के सिम्टम आए और heart attack भी आ गया है तो आपको पहले इमरजेंसी केयर लेनी है। इनके बाद यहाँ पर जो मैं आपको ट्रीटमेंट दिखा रहा हूँ वह ट्रीटमेंट शुरू कर देनी है। तो थोड़े दिनों में फिर से आपका heart नॉर्मल होने लगेगा, नॉर्मल फंक्शन करने लगेगा। और दोस्तों आपको ऑपरेशन की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, यह मेरा आपसे वादा है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको मैं पहली चीज़ तो acupressure points दिखाने वाला हूँ। यह acupressure points को आपको दिन में 2 से 3 बार 2 से 5 मिनट के लिए दबाना है। तो पहले जान लेते हैं यह acupressure points कौन सा है। दोस्तों हमारा heart लेफ्ट साइड होता है तो हमें लेफ्ट हाथ को पहले पसंद करना है। लेफ्ट हाथ में जो लिटिल फिंगर होती है वह लिटिल फिंगर से नीचे थोड़ा सा ही अंदर की साइड जो हमारी चंद्र रेखा होती है वहाँ पर हमें हमारा heart के लिए acupressure पॉइंट मिलता है। तो दोस्तों यह पॉइंट को आपको दबा के देख लेना है। अगर यह पॉइंट पे आपको बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा है, कम दबाने में कम प्रेशर से ही आपको दर्द हो रहा है, यानी कि आपको heart में वीकनेस होना शुरू हो गई है। दोस्तों यह पॉइंट को आपको दबाना है। क्लॉकवाइज आप ऐसे रोटेशन दे सकते हो, 10 बार एक डायरेक्शन में, फिर 10 बार दूसरी डायरेक्शन में। फिर आप ऐसे पंपिंग भी कर सकते हो, दबाना है छोड़ना है, दबाना है छोड़ना है, या तो फिर इनको दबा के भी रख सकते हो। दोस्तों जब भी आप प्रेशर पॉइंट दबाते हो तब आपको अपनी आंखें बंद कर लेनी है, फिर अपने heart के ऊपर फोकस करना है और फिर आपको दबाना है। इनके साथ आपको डीप ब्रीदिंग भी करनी है। इतनी चीज़ आप करोगे तो आपका माइंड, आपका पॉइंट और आपका heart तीनों एक लाइन पे आ जाएंगे और आपके heart के फंक्शन को नॉर्मल बनाने में कामकाज शुरू कर देते हैं। इनके साथ दोस्तों आपको अपनी थोड़ी लाइफस्टाइल चेंज करनी है, आपको आहार में चेंज लाना है। जब भी आपको ऐसा लगे कि आपका heart attack के सिम्टम आपको दिखने लगे हैं, आपको पसीना आता है, आपको थकान लगती है, आपको श्वास लेने में तकलीफ होती है, तो आपको काम काज से पूरा रेस्ट ले लेना है। कोई भी जगह पे जाना नहीं है, नौकरी करने जाना नहीं है, कोई भी एक्टिविटी अपने बिजनेस को भी छोड़ के 3 से 5 दिन के लिए पूरा आराम करना है। और ऐसा आराम करना है कि जिसमें आपको कोई भी एक्टिविटी नहीं करनी है, चलना भी नहीं है, चलना भी कम से कम है। और उसी वक्त आपको हल्का हल्का ब्रीदिंग एक्सरसाइज करना है, अपने ब्रीथ के ऊपर फोकस करना है, ध्यान करना है, मेडिटेशन करना है और ऐसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व होना है कि जिसमें आपको सुकून मिले, आपके मन को शांति मिले। लाइट म्यूजिक सुनना है और यह acupressure पॉइंट को दिन में 2 से 3 बार दबाना है, 2 से 5 मिनट के लिए। इनके साथ अपने खाने में थोड़ा चेंज करना है, जैसे कि दिन में एक बार या तो 2 बार आपको फलाहार करना है, कोई भी फ्रूट लेना है। इसमें भी अगर आप अनार का सेवन करोगे तो बहुत ही अच्छा। दिन में 2 बार आपको फ्रूट जूस लेना है, जिसमें भी अनार का जूस लोगे तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा।
दिन में 2 से 3 बार आपको ग्रीन जूस लेना है। आपको मैं ग्रीन जूस बनाने की विधि भी बता देता हूँ। ग्रीन जूस में आपको ग्रीन एप्पल लेना है, कुकुम्बर लेना है, कैबेज लेना है, पालक लेना है, या तो फिर कोई भी ऐसे हरी पत्ती वाली सब्जी आपको लेनी है। मेथी की भाजी भी ले सकते हो। इसमें आपको कोरिएंडर लीव्स यानी कि धनिए के पत्ते को आपको डालना है। इनके साथ आपको तुलसी के पत्ते भी डालना है, पुदीने के पत्ते आपको डालना है। यह सभी चीज़ को आपको मिला के क्रश कर देना है। इनका जूस निकाल के आपको दिन में 2 से 3 बार पीना है। दोस्तों, यह जूस आपको 200 ml से लेके 250 ml तक यानी कि एक ग्लास आपको पीना है। दिन में 2 से 3 बार यह ग्रीन जूस आपको लेना है। तो दोस्तों, इतनी चीज़ आपको करनी है। दिन में आपको कोई भी ऐसा हेवी फूड नहीं लेना है, अपने पाचन तंत्र को पूरा रेस्ट देना है ताकि सभी पूरी शरीर की एनर्जी आपके heart को नॉर्मल करने में लग जाए। तो दोस्तों, इतनी चीज़ अगर आप 3 से 5 दिन करोगे तो आपका heart पूरी तरीके से स्वस्थ हो जाएगा, हेल्दी हो जाएगा। फिर से आप अपनी रूटीन एक्टिविटी शुरू कर सकते हो। पर आपको यह चीज़ खास ध्यान में रखना है कि 3 से 5 दिन के बाद आप पूरे स्वस्थ हो जाओ, उनके बाद आपको अपनी एक्टिविटी धीरे धीरे बढ़ानी है। खाना भी आपको धीरे धीरे बढ़ाना है। पहले आपको एकदम हल्का खाना खाना है। खिचड़ी खा सकते हो, मग भात की खिचड़ी ले सकते हो, या तो फिर थोड़ी हल्की घी के या तो तेल बिना रोटी खा सकते हो, पर कोई भी तला हुआ खाना नहीं खाना है। तो ऐसे अगर आप सीक्वेंस में इस तरीके से आप पूरे सिस्टम वाइज अपने आहार में चेंज लाओगे, लाइफस्टाइल में चेंज करोगे तो आपका heart पूरी तरीके से स्वस्थ हो जाएगा। आशा रखता हूँ कि आपको मेरी ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो आप हमारे यह वीडियो को लाइक कर सकते हो और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक यह इन्फॉर्मेशन शेयर करिए ताकि भारत भर के सभी लोगों के पास ये इन्फॉर्मेशन पहुंच पाए और सभी लोग स्वस्थ हो सके, अपने heart को हेल्दी रख सके। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हो कि ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको रेगुलर मिलती रहे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। Thank you for watching. Vande Mataram. जय हिंद।